पंडा ओफ कुकिंग आज मैं आपको रेसिपी दिने वाली हूं मसारा फिश की तो चलिए देख लेते हैं किस रेसिपी के लिए हमें क्या-क्या चाहिए मैंने 400 ग्राम फिश लिया है मैंने तीन मीडियम साइज के आलू लिया है मैंने इसको काट कर धोंकर और इसको फ्राइ कर लिया जस्ट ऐसे ही कुछ भी नी डाला है मैंने हैंडफो य्ला लिया है धन्या का पत्ता मैंने दो बड़े टमाटर लिये है मैंने 2 Tryble Philosordinic भड़के जींजा गाली का पेस्ट लिया है और मैंने मसाला लिया है अब फिश फ्राइब करेंगे मैंने स्वाद अनुसार नमक लिया है मैंने हाफ टीस्पून हल्दी पॉडर हाफ टीस्पून सुखी मिचिक पॉडर इसको हम लग साफ हाथ से इसको ऐसे अभी तक आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे मेरे वीडियो को लाइक कीजे शेयर कीजे कमेल कीजे अब मुझे है मेरे मसाले को मचली में अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम इसको फ्राइ करेंगे मैंने गैस को ओन कर दिया है और मैंने रिफाइन ओल में फिश को फ्राइ कर दियो हम लोग की फिश फ्राइ हो चुकी है हम लोग इसे निकाल लेते हैं हम लोग को मचली पुराच्छे से फ्राइ हो गया है और हम मचली मसाला बनाने की प्रोसेस में चलते हैं नहीं मैंने पाच फोरण लिया है थोड़ा सा कि मैंने इसको छोकल लगा है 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 हुआ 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 है अधिक दोट तो अधिक बर्टी स्पून मिर्चा और इसको जीड़ा और दोटी स्पून धनिया वार्टर सब्री दिया है है जाफ टी स्पून फल्जी अ आपि चारी दाल लिया है और आपिस और इसमें थोड़ा सा पानि एड़ कर लेंगे था कि मसाले को पाश्मर्ण तक फ्राइब करतें हैं इसके पाते हैं अ कि मसाला थोड़ा सब घूं चुका था है इसमें आलू बार तो डालें आलू तो अधिये और इसको आलु उसमें मसाले में हम लोग फकाएंगे और स्वाद रूसाल नमक, आप नमक डाले, और इसको ठक के हम लोग 10 मिनिट के लिए मनाएंगे, अब लोगों का मसाला और आलू दूनों पक के रेडी हो चुका है और इस पर फोड़ा घ्रेवी लगाएंगे अच्छे सब्सक्राइब अब इसे हम लोग फिस्ट डालेंगे मैंने इसको हाई फ्लेम में कर दिया है और इसको एक मिलें तक अच्छा बॉइल आने देंगे हम लोग,… हम लोग अगर मचली में अच्छा बॉइल आ चुका था मैंने sp你是 मैंने gas को ओफ कर दिया है मैंने थणियाव लोग पहले काट के रखे थे मैंने इसको उपर से गानिश कर दिया है अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे मेरे वीडियो को शेयर करे फैमिली और फ्रेंस के साथ और मुझे ये फिश करें जब भी बनाए कमेंट बॉक्स से मुझे कमेंट करे थैंक यू